Hello friends, welcome back to my channel. आज का वीडियो बहुत ही रिक्वेस्टेड वीडियो है। वैसे तो इस muffler की वीडियो मैंने अपने चैनल पर पहले डाली हुई है, बट मेरे कुछ प्यारे प्यारे beginners हैं जिन्हें इस डिज़ाइन को स्टार्टिंग से बनाना सीखना है। तो मुझे बहुत कमेंट मेरे beginners ने किया कि मैम इस डिज़ाइन को आप स्टार्टिंग से बनाना बताइए, इसे स्टार्ट कैसे करना है वो आप बताइए। तो इस वीडियो को मैं थोड़ा सा धीरे धीरे बनाने वाली हूँ क्योंकि ये मैं स्पेशली अपने beginners के लिए बना रही हूँ। ठीक है, तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और अभी मैं इस डिज़ाइन को थोड़ा कम फंदों में डाल करके बताने वाली हूँ। तो बहुत पेशेंस लगेगा, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा मेरे साथ। तो अगेन ये reversible design है, दोनों तरफ से देखिएगा एक जैसा दिखता है ये डिज़ाइन। और इसमें मैंने डाले हैं थर्टी सिक्स फंदे। ठीक है, तो थर्टी सिक्स फंदे लेने के बाद इसकी जो विड्थ है वो है साढ़े छः इंच और इसकी लेंथ मैंने ली थी फिफ्टी फाइव इंच, बट ये वॉश करने के बाद हो गया है सिक्सटी इंच। ठीक है, तो मतलब पचपन इंच मैंने इसकी लेंथ रखी थी, जो कि वॉश करने के बाद ये पाँच इंच बढ़ गया है। तो उस हिसाब से आप देख लीजिएगा, जितने भी फंदे आपको डालने हैं आप डाल लीजिएगा। फंदे हम लेंगे इवन नंबर में। इवन नंबर मतलब सम संख्या, जैसे दो चार छः इस तरीके से। अगर आपको इसकी चौड़ाई ज़्यादा रखनी है तो आप इसमें दो चार फंदे बढ़ा दीजिएगा, और अगर कम करनी है, इससे भी कम करनी है, इसकी साढ़े छः इंच है, तो आप दो चार फंदे कम कर लीजिएगा। तो ये तो हो गई इसके muffler की बात। और ये इसके साथ मैंने Cap बनाई थी जो कि राउंड में मैंने इसको बनाया था। तो इसका भी मेज़रमेंट मैं आपको बता देती हूँ। इसकी जो लेंथ है, इसकी लेंथ है साढ़े नौ इंच। ये देखिएगा, कंप्लीट लेंथ इसकी नौ इंच है, नौ इंच इसकी लेंथ है। और इसमें जो मैंने फंदे डाले थे वो मैंने डाले थे सौ फंदे। ठीक है, तो वैसे मैंने इसका भी वीडियो चैनल पे डाला हुआ है, और अगर आप बोलोगे तो मैं इसकी वीडियो आपको दोबारा बता दूंगी, क्योंकि वो वीडियो मैंने बहुत पहले बनाई थी, तो हो सकता है कि उसमें कुछ कमियां रह गई हों। तो अगर आप बोलोगे तो मैं इसको दोबारा बनाना आपको बता दूंगी। तो यहाँ पर मैंने नौ नंबर की नीडल में बाईस फंदे डाल लिए हैं। ठीक है, इवन नंबर में हमें फंदे डालने हैं सम संख्या में, तो मैंने यहाँ पर बाईस फंदे डाल लिए हैं। और ये जो मैं वूल से आपको बता रही हूँ वो है फोर प्लाई की। तो फोर प्लाई का हम कैसे पता करते हैं, ये देखिएगा, जो हमारी वूल होती है उसे हमें थोड़ा सा रिवर्स में घुमाना होता है, इस तरीके से रिवर्स में हम इसको घुमाते हैं और इसमें जितने धागे होते हैं उतनी प्लाई की हम उसे बोलते हैं वूल है। तो ये देखिएगा, इसमें चार धागे दिखाई दे रहे हैं, तो ये चार प्लाई की वूल है। ठीक है, इस तरह से हम पता लगाते हैं कि कितनी प्लाई की वूल है। अब अब देखिएगा, बाईस फंदे डालने के बाद हम एक सिलाई को सीधा बना लेंगे। वैसे इस डिज़ाइन को हम कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, उल्टी साइड से भी और सीधी साइड से भी। एक सिलाई हम बिल्कुल सीधी सीधी निकाल लेंगे।
अब आएंगे हम सेकंड रो पर, रॉन्ग साइड में। अब क्या करेंगे देखिएगा, पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे सीधा करके। सीधा करके मतलब जैसे हम सीधा फंदा बनाते हैं, नीडल का जो फेस है वो दूसरी साइड में हमें रखना है, तो इस तरीके से हम स्लिप करेंगे। अब हम धागे को करेंगे आगे और एक फंदा हम बनाएंगे उल्टा, एक फंदा हम बनाएंगे सीधा, एक बनाएंगे उल्टा। Knit one, yarn over, purl one, एक सीधा एक उल्टा करके पूरी रो को हम कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो है, ठीक है, डिज़ाइन के लिए जो हमने बेस रो बनाई है, वो जो हमने सीधी सिलाई निकाली थी उसको हम काउंट नहीं करेंगे डिज़ाइन में। ये हमारी फर्स्ट रो है, एक सीधा और एक उल्टा। ये देखिएगा हमने ऑड नंबर में फंदे क्यों डाले इसमें, क्योंकि सॉरी इवन नंबर में हमने फंदे क्यों डाले इसमें, क्योंकि हमारा देखिएगा यहाँ पर पहला फंदा सीधा था, जो हमने स्लिप किया उसको सीधा करके स्लिप किया, और सेकंड फंदा हमारा उल्टा है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को हमने स्लिप किया सीधा करके, अब यहाँ पर हमारा जो लास्ट वाला फंदा है वो आया है हमारा उल्टा। ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात है, क्योंकि मैं इसमें आपको किनारी भी साथ के साथ बनाना बता रही हूँ, क्योंकि ये वीडियो मैं स्पेशली beginners के लिए बता रही हूँ, तो इसलिए मैं पूरा डिटेल में इसमें आपको बताऊंगी। देखिएगा, अगर हम इसमें ऑड नंबर में फंदे डाल देते तो हमारे साथ क्या होता कि ये जो हमारा सीधा है लास्ट में भी हमारा सीधा आ जाता, जो हमें नहीं चाहिए।
ठीक, अब हम आएँगे नेक्स्ट रो में, यानी कि सेकंड रो में। फर्स्ट रो में हमने क्या किया, एक फंदा सीधा बनाया, एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा सीधा बनाया, एक फंदा उल्टा बनाया, सिंपल जैसे हम बनाते हैं वैसे। अब हम आएँगे सेकंड रो में। ये हमारे डिज़ाइन की सेकंड रो है और हमारा जो एज है वो साथ के साथ बनेगा, इसलिए उस पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। तो क्या करेंगे हम, देखिएगा, पहले फंदे को हमें स्लिप करना है सीधा करके, ठीक। दूसरे फंदे को हमें बना लेना है सिंपली उल्टा, ठीक है। अब हम धागा पीछे करेंगे और जो हमारा सीधा वाला फंदा है उसे अब हमें यहाँ से नहीं बुनना है, सेकंड वाले लूप से बुनना है। देखिएगा जो इसके नीचे वाली लूप है यहाँ से हमें सीधे वाले फंदे को बुनना है। ये देखिएगा, बस ये करना है। इसमें उल्टे फंदे को हमें सिंपली उल्टा बनाना है और सीधे फंदे को हमें नीचे से बनाना है। ये नीचे से, ये ध्यान दीजिएगा, ये यहाँ से, यहाँ से नहीं, यहाँ से। ये हमें सिर्फ सीधे फंदे में करना है। उल्टा फंदा हमें नॉर्मल उल्टा बना लेना है जैसे हम बनाते हैं वैसे। ये देखिएगा, सीधे फंदे को नीचे से बनाया, उल्टे फंदे को सिंपल बनाया, सीधे फंदे को नीचे से बनाया, उल्टे फंदे को सिंपल उल्टा बनाया, सीधे फंदे को नीचे से बनाया, उल्टे फंदे को उल्टा बनाया और इस तरह से हम सेकंड रो को कंप्लीट करेंगे। ये देखिएगा, ये हो गया हमारा। अब हम क्या करेंगे, लास्ट के दो फंदों में हमें एज बनाना है। लास्ट के दो फंदों में सीधा और उल्टा। तो सीधे फंदे को हमें स्लिप करना है, धागा आगे करके उल्टे फंदे को हमें बुन लेना है, ठीक है। जब भी हमारा ये एज बनेगा तो हमारा ये रो के लास्ट में बनेगा। इधर वाला हमारा जब हम इस तरफ से आएँगे तो यहाँ बनेगा, ठीक।
अब हम आएंगे नेक्स्ट रो में। तो ये जो हमने दो सिलाइयाँ बना ली हैं, यही सिलाइयाँ हमें बार बार रिपीट करनी है। अब हम बीच के फंदों को क्या करेंगे, एक सीधा एक उल्टा बनाएंगे, जैसे नॉर्मल हम बनाते हैं वैसे, और सीधी साइड में नीचे से बनाएंगे। अब साथ साथ किनारी पर ध्यान देना है हमें। ये बीच की बात हो गई, ये हमें नॉर्मल बनाना है। किनारी पर क्या करना है देखिएगा, ये वाला फंदा अभी हमने उल्टा बनाया है इधर, अब हम इसको स्लिप करेंगे सीधा करके, ठीक है, और धागे को करेंगे आगे। अब ये जो फंदा हमने स्लिप किया था यहाँ पर सीधा करके, इसको हमें उल्टा बनाना है, ये देखिएगा। और अब हमारा जो पैटर्न है वैसे ही हम चलेंगे, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, और रो को हम कर लेंगे कंप्लीट। मैं कम फंदे मैंने डाले हैं और पूरा मैं आपको पूरी रो बनाकर जो है वो बताऊंगी, कट नहीं करूंगी इसमें बीच में, क्योंकि एज भी मैं आपको साथ में बनाना बता रही हूँ, इसलिए आप पूरी वीडियो को देखिएगा। लास्ट के दो फंदों में हमें एज बनाना है। ये देखिए वापस आ गया हमारा सीधा उल्टा। तो क्या करेंगे, धागा पीछे करके हम सीधे फंदे को स्लिप करेंगे, धागा आगे करके हम उल्टा फंदे को बुन लेंगे लास्ट वाले को। लास्ट वाला फंदा हमारा एक तरफ से उल्टा आएगा, दूसरी तरफ से सीधा आएगा। ये हम हमारा बन गया उल्टा। इतना समझ में आ गया। आप देखिए अब यहाँ पर इस फंदे को हमें सीधा करके स्लिप करना है, क्योंकि ये पिछली रो में उल्टा था, इस रो में ये सीधा है, तो उसको सीधा करके स्लिप करना है ऐसे। अब धागे को आगे करके ये जो स्लिप किया था इसे उल्टा बनाना है। तो ये हमारे एज के दो फंदे इधर हैं और दो फंदे हमारे एज के इधर हैं। बाकी बीच में हमारा पैटर्न जो भी हो, ये डिज़ाइन डालना है तो ये तो मैं बता ही रही हूँ। बाकी इसके अलावा अगर एज आपको बनाना है तो दो फंदे इधर और दो फंदे उधर आपको एज के लिए रखने हैं। अब क्या करना है देखिएगा, धागा पीछे और इस रो में हम इसको फिर से नीचे वाले लूप से बनाएंगे। देखिएगा ये बनाया सीधे फंदे को, उल्टा फंदा हमें सिंपल उल्टा बना लिया, सीधे फंदे को नीचे से बनाया सेकंड लूप से, उल्टे फंदे को तो सिंपल ही बनाना है, सीधे फंदे को नीचे से बनाया, उल्टे फंदे को सिंपल बनाया।
और लास्ट वाले दो फंदों में एज बनाना है। तो क्या करना है, सीधे फंदे को स्लिप करना है, धागा आगे करके लास्ट वाले फंदे को उल्टा बनाना है। ये देखिएगा, ये नज़र आने लगा। अब एज वाले फंदे को सीधा करके हमें स्लिप करना है, धागा आगे करना है और जो स्लिप किया हुआ था उसे उल्टा बनाना है। दो फंदे एज के हो गए। अब बाकी पैटर्न में एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। बस ये इतना ही डिज़ाइन है। इन्हीं सिलाइयों को हमें बार बार रिपीट करना है। और लास्ट वाले फंदे में एज बनता है दो फंदों में, तो सीधे फंदे को स्लिप करना है, धागा आगे करके उल्टे फंदे को बुन लेना है। ये देखिएगा, ये एक साइड से ऐसा दिखेगा और एक साइड से ऐसा दिखेगा। तो ये देखिए, ये थोड़ा सा मैंने बना लिया है इसको। ये देखिए, बहुत ही फ्लेक्सिबल है, मतलब बहुत ही सॉफ्ट बनता है ये। तो एक साइड से ये इस तरीके का दिख रहा है और एक साइड से ये इस तरीके का दिख रहा है, देखिएगा हनीकॉम्ब टाइप का। तो दोनों साइड से ये बहुत सुंदर लग रहा है, बट इसमें थोड़ा माइनर सा जो है वो डिफरेंस है सीधी साइड में और उल्टी साइड में। क्यों? क्योंकि एक सिलाई हम सीधी बना, एक सिलाई को हम सीधा उल्टा सीधा उल्टा बना रहे हैं और एक सिलाई को हम नीचे से बुन के बना रहे हैं, तो ऑब्वियस है कि थोड़ा सा डिफरेंस जो है वो होगा दोनों साइड में। तो अगर आप ये चाहते हो कि दोनों साइड से ये ऐसा दिखे, देखिएगा जैसे ये दिख रहा है ना हमारा निटेड दिख रहा है, अगर आप ये चाहते हो कि दोनों साइड से ऐसा दिखे तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख लीजिएगा।
तो अगर ये बनाना चाहते हो तो ये भी बहुत खूबसूरत लगता है। एक बार और मैं आपको इसे रिपीट करके बता देती हूँ। देखिएगा, पहले फंदे को हमें सीधा करके स्लिप कर लेना है, ठीक है, धागा आगे करना है और ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसे उल्टा बना लेना है। अब एक सीधा और एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा, पूरी रो को इसी तरीके से बना लेंगे। आप सेकंड रो में पहले फंदे को स्लिप करेंगे, दूसरे फंदे को बुन लेंगे उल्टा करके, और सीधे फंदे को क्या करेंगे, नीचे वाले लूप से बनाएंगे। बस यही दो सिलाइयाँ हैं जिन्हें हमें बार बार रिपीट करके इस डिज़ाइन को बना लेना है। तो इस डिज़ाइन से हम जो भी पैटर्न बनाएंगे वो बहुत ही सॉफ्ट बन के निकलेगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ beginners के, beginners के से कि अब उनको समझ में आ गया होगा। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए फिर जुड़े रहिएगा मेरे साथ। ये देखिए, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high.